Ladies and gentlemen, module 21 Evolutionary Fitness. इसमें आप समझने की कोशिश करेंगे कि लास्टली मैंने डिस्कस किया कि रूटीन मेथडोलॉजी है, उसके अंदर हमने देखा कि एक इनर्शिया है, उसके बाद आपका रूटीन है, उसके बाद आपकी मेथडोलॉजी है। उस इनर्शिया और मेथडोलॉजी के अंदर आप समझिए कि दो फैशंस आ गए, यानी आपने ओलिगोपली के अंदर देखा होगा कि मार्केट ओलिगोपली में तब कन्वर्ट होती है जब आपकी मार्केट की स्कैटर्डनेस दो आइडियाज़ के ऊपर आ जाती है। लेकिन आपने देखा होगा कि एवोल्यूशन एम्फसाइज करती है लॉन्ग रन इकोनॉमिक वेव के ऊपर, जिसके ऊपर स्ट्रेस किया गया है कि दो चीज़ों को आपस में मिक्स कर दिया जाए, यानी ओल्ड एज को और न्यू एज को। यानी ऐसा नहीं होता कि मैं अपनी टेक्नोलॉजी को ऑब्सोलीट होने दूँ। अगर टेक्नोलॉजी ऑब्सोलीट हो भी गई है, फॉर एग्जांपल मेरी माइक्रॉन लेवल के ऊपर काम हो रहा है, फॉर एग्जांपल मेरी मेटालिक इंडस्ट्री में कोई काम हो रहा है, यानी वहाँ पे मशीन्स जो हैं मुझे थ्री माइक्रॉन्स के ऊपर चाहिए, अभी छः के ऊपर आ गई हैं। जापनी जापनीज जो मशीन्स हैं वो नाइन आउंसेस पे चल रही हैं या ट्वेल्व पे चल रही हैं। तो मुख्तलिफ आइडियाज़ के मुताबिक मुझे क्या उसे ऑब्सोलीट कर देना चाहिए, या उसको जितना मैं उससे प्रोडक्ट प्रोडक्शन ले सकता हूँ और जिस आइडिया के मुताबिक ले सकता हूँ, ओल्ड एंड न्यू का कॉम्बिनेशन करूँगा। यानी एवोल्यूशन के मुताबिक मैं पिछले को इतनी तेज़ी से ख़त्म नहीं करूँगा बल्कि एडेप्टेबल करूँगा। So this theory of evolution emphasized in its long run economic wave module uh, models use genetic evolution. अच्छा, जेनेटिक एवोल्यूशन के बारे में मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ। एक जैसे मैंने अर्ज़ की और एग्जाम्पल देने के लिए मैंने आपको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का बताया, इसी तरीके से कुरान मजीद के अंदर भी बेशुमार जगहों के ऊपर जेनेटिसिज्म की बात की गई है और जीनोम्स आज की मॉडर्न एम्ब्रियोलॉजी और मॉडर्न साइंस के अंदर भी आप उसको लेते हैं और आपके नाम पे भी बड़ा आपको पता होगा कि आजकल ये साइंसेस आ गई हैं, यानी आप लोग अपना पता करवा सकते हैं कि आप पिछले आपके डीएनए जो हैं वो आज से साल पहले, दो साल पहले या दस हज़ार साल पहले, पाँच हज़ार साल पहले कहाँ पर थे। कहीं मंगोल से तो नहीं मिलते, कहीं जाके जर्मन रीजन से तो नहीं मिलते, या यूरोपियन रीजन से मिलते हैं, सेंट्रल अमेरिकन से मिलते हो। यानी आपको अपना राउट रूट पता चल जाता है कि आपके जीनोम्स कहाँ से चलते आ रहे हैं। इसी तरीके से जेनेटिक एवोल्यूशन जो है वो इकोनॉमिक्स में भी काम करता है। आप जैसे पुराना टाइम था जिसमें सिर्फ प्रॉफिट मोटिव्स पे बात होती थी, आज के दौर के अंदर लोगों ने एक नई आइडिया और नई थ्योरी के ऊपर दी। ऑल्दो कि ये दौर आज का जो है बड़ा मटेरियलिस्टिक दौर है।
वो कहते हैं you scratch my back, I scratch your back, cup of tea is cup of tea, business is business. अच्छा, ये दो चीज़ें आपने सुन ली और बड़ा मटेरियलिस्टिक सा आइडिया है। वो कहते हैं जी straight away talk on business. अब ये डिफरेंट आइडियाज हैं, बट एवोल्यूशनरी इकोनॉमिक थ्योरीज के मुताबिक आप मार्केट के बिहेवियर्स को भी देखते हैं, आप मार्केट के शेयर आइडियोलॉजी पे भी जाते हैं। अभी दोबारा से ये एक आइडिया आ गया कि मोनोपोली हमारे लिए बेहतर नहीं है, क्योंकि इससे तकरीबन दो परसेंट लोगों को फ़ायदा होता है, अट्ठानवे परसेंट के अंदर गुर्बत फैल रही है और हैव एंड हैव नॉट्स का जो है वो बड़ा गैप बढ़ रहा है। इस हैव एंड हैव नॉट्स के गैप को बंद करने के लिए, काम करने के लिए हम जाते हैं, इसीलिए हम जेनेटिक एवोल्यूशनरी थ्योरी की तरफ जाते हैं और कंपेयर करते हैं द आउटकम और the value of two or more technological routines. अब देखिए कि टेक्नोलॉजिकल रूटीन्स के अंदर अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो उसमें आप देखते हैं कि एक टेक्नोलॉजी हमें कितना रिजल्ट दे रही है, दूसरी टेक्नोलॉजी कितना रिजल्ट दे रही है, हमने उसको ऑब्सोलीट करना है, ऑब्सोलीट करना है तो कितना फ़ायदा होगा, या उसको चलाते रहने देना और उसका मार्केट सेगमेंट कहीं और कर दें और दूसरे का मार्केट सेगमेंट कहीं और कर दें। तो डिफरेंट आइडियाज़ के ऊपर हमने देखना है कि फिट कहाँ से आ रहा है। हमने जिस सेगमेंट में जहाँ आइडिया के ऊपर जिस तरह से फिट हो रहा है उस फिट कर देना है, लेकिन ऑब्सोलीट होने से बचाना है ताकि वो अडेप्शन में आ जाए, रादर ऑब्सोलीट हो जाए। Thank you very much. This is it with the evolutionary fitness.